हेलो दोस्तों नमस्कार स्वागत है आज के इस नए वीडियो में आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं जार्खन पुलिस के एक्जाम के लिए जार्खन जीके के बारे में आज के वीडियो में मैं आपको सो अती महत्तपुर्ण MCQ बताने वाला हूँ ठीक है ये ड इसलिए आज 9 वीडियो है तो आज 900 प्रस्थन खतम हो जाएंगे ठीक है और 10 वीडियो में 1000 प्रस्थन पूरे हो जाएंगे तो चलिए अब हम वीडियो की शुरुबात करते हैं और ये सवाल जो है आपके paper 2 के exam में पूछा जाएगा ठीक है जारकन पुलिस के paper 2 के exam में पू तो सवाल मैं नहीं बताता हूं तो चलिए अब हम सुरू करते हैं देखिए आज के वीडियो में पहला सवाल 801 प्रसन से सुरू होगा क्योंकि पिछले आठ वीडियो में 800 प्रसन खतम हो चुके हैं तो हमें टोटल 1000 प्रसन पूरा करना है इसलिए आज 800 एकवे प्रसन से सुरू होगा देखिए आज के वीडियो का पहला सवाल है कि निम्नलेकित में से कौन सी झारकन में सरवाधिक बोले जाने वाली जन जातिय भासा है तो इसका सही उतर होगा संथाली भासा यानि जारकन में सबसे ज़्यादा संथाली भासा बोला जाता है ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं जारकन में बोले जाने वाली मुंडा भासा का एक अन्य नाम क्या है तो मुंडा भासा को होडा जगर के नाम से भी जाना जाता है ठीक है यानि मुंडा जो भासा है उसको होडा जगर भी कहते हैं अगला है जार्खन में बोले जाने वाली मुंडा भासा की प्रमुख बोली क्या है तो मुंडा भासा का अंतरगत इसाद बोली बोले जाता है नगूरी बोले जाता है और तमारिया भी बोले जाता है तो इसका सही उतरोगा उपर युक्त सभी मतलब जो मुंडा भासा है उसके अंतरगत ये तीनों बोली बोला जाता है ठेक है सब मुंडा भासा के अंतरगत ही आता है चलिए आगे बढ़ते हैं जारकन में बोले जाने वाली हो जनजाती की भासा हो किस भासा समूह की है देखिए जो हो जनजाती द्वारा हो भासा बोले जाता है वो हो भासा किस भासा समूह का है तो इसका से उतर होगा मुंडारी ठीक है मुंडारी भासा समूह का है चलिए इंपोर्टन सवाल है सभी या खड़िया किस जन्जाती की भासा है अब देखे मुंडारी समूः का अंतरगत खड़िया आता है तो खड़िया भासा किस जन्जाती की भासा है तो उसका सही उत्रोगा खड़िया की ठेक है खड़िया जन्जाती द्वारा खड़िया भासा बोला जता है अगला है जार्खन में उराओं जंजाती द्वारा बोली जाने वाली द्रविड भासा समोव की प्रमुक भासा कौन सी है देखे द्रविड भासा समोव की जो उराओं जंजाती द्वारा बोले जाने वाली भासा है एक उराओ और एक यानि कि ये दोनों भासाईं बोली जाती है उराओ जञाती के द्वारा झार्खन में और ये दोनों भासाईं द्रव्डवासा का अंतरगत आती है तो इसका सही उतर हो जाएगा उपरव्यों थेक है उपरव्यों की भासा नहीं है तो इसका सयूत्रोगा कुर्माली ठीक है और बाकी मुंडा, कोल और संथाली ये सभी मुंडारी वर्ग की भासा का अंतरगत आता है चलिए आगे बढ़ते हैं निम्नलिकित में से कौन सी जारखन में बोले जाने वाली द्रब्ड वर्ग की भासा नहीं है तो इसका सयूत्रोगा उराओं और मालतो या मालती जिसको भी बोले जाता है ठीक है, ये दोनों सही होगा तो इसका उपरिक तो सब जो है सही अप्शनों का उपरिक तो दोनों ठीक है तो जो द्रवड वर्ग की भासा है वो यहाँ पे द्रवड वर्ग की भासा नहीं है ठीक है पूछ रहा है ना तो यहाँ पे उराओं और मालतो यहां मालती होगा ठीक है यह द्रवड वर्ग की भासा नहीं है चली आगे बढ़ते हैं यह दोनों नहीं है चली आगे बढ़ते ह अन्यमना लिखित में से कौन जारखन में बोली जाने वाली सादानी वर्ग की भासा है तो इसका से उतरोगा खरोठा, पंच और परगनिया ये सबी होगा ठीक है ये सबी सादानी वर्ग की भासा है तो यहाँ पर उपर उग तो सबी आप्सन सही होगा संथाली भासा के सम्मंद में लिखी गई अंग्रेजी पुस्तक तथा उसके प्रकाशन वर्स एवं अस्थान के सम्मंद में निम्नलेकित में से कौन सा युगमा सुमेलित है तो देखे, यहां पे पुस्तक और उसके प्रकाशन वर्स और अस्थान के समंद में कौन सा शही है वो आपको बताना है, देखे पहला कथन यहां पे कह रहा है कि संथालिया एंड दा संथाल्स संथालिया और संथाल्स इजी मन द्वारा लिखा गया है और 1866 में लिखा गया है और यह लंदन की पुष्टक है तो यह बात जो है सही बताये गया है संथालिया और संथाल्स पुष्टक इजी मन द्वारा लिखा गया है और यह 1866 में लिखा गया था ठीक है लंदन में चलिए अगला option फिर देखते हैं A vocabulary of the Santhali language यह Ray E L के और फासले के द्वारा लिखा गया था ठीक है 1860 में लिखा गया है और यह भी लंदन में ही लिखा गया है ठीक है यह भी बात सही है चलिए आगर बढ़ते हैं अगला कतन है कि An introduction to the Santhal's language J flips के द्वारा लिखा गया है 1862 निश्वे में लिखा गया है और यह कलकत्ता में लिखा गया था ठीक है चलिए तो यह चीजें यहां पर तीनों सही है तो इसका सही option होगा उपर्युक्त सभी यानि कि उपर्युक्त सभी कथन जो है सूमेलित हैं ठीक है सही उत्रों का उपर्युक्त सभी चलिए आगे अगला सवाल है देखिए आगे बढ़ते हैं अगला सवाल कहे रहा है कि मुंदारी व्याकरण तथा मुंदा भासा एवं संस्कृती का अविश्वकोस एंसाइक्लोपीडिया मुंदारी का किस ने लिखी तो इसका सही उत्रों जाएगा फादर डॉफ मैन ने ठीक है यानि एंसाइक्लोपीडिया मुंदारी का पुस्तक जो है फादर डॉफ मैन ने लिखी है ठीक है इसमें मुंदारी व्याकरण दिया गया है और मुंदा भासा और संस्कृती के बारे में बताया गया है ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं डबलू जी अरचर द्वारा सललह सो एकतालिस लोक गीतों का संग्रह मुंदार्ँचृत दुरर्ण कब प्रकासित हुआ तो इसका सहीत रोगा उन्हें गया च्थी में 142 हिस्वी में मुंदार्ण प्रकासित हुआ ठीक है पुस्तक है चलिए आगे बढ़ते हैं पुस्तक तथा उसके लेखक या संग्रह करता के संबंध में निम्ना लेखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है तो कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है पुस्तक और उसके लेखक के संबंध में तो यह आपको यहाँ पे बताना है देखिए कौन सा गलत है वो आपको पताना है देखिए पहला कतन कह रहा है कि dictionary of खड़िया language के लेखक है its floor और संग्रह करता है थेसेंस मतलब की dictionary of खड़िया language के लेखक its floor तथा थेसेंस है ये बात सही है चलिए अगला है introduction to the खड़िया language के लेखक है गगण चंध्र थेक है ये बात सही है चलिए अगला है द खड़िया के लेखक है सरत चंध्रह राय ये भी बात सही है अगला के खड़िया आलोड के लेखक है s, j, d lebih ये बात गलत है तहां पे जो गलत है वो आपको बताना था ठीक है तो चौथा अप्सन सही होगा चलिए आगे बढ़ते हैं जारकन में बोले जाने वाली नागपुरिया भासा पर किसका प्रभाव नहीं है देखे जारकन में जो नागपुरिया भासा बोले जाती है उस पर किस भासा का प्रभाव नहीं है मतलब क वो उसके जो नाकपुरिया में कौन सा भासा नहीं बोला जाता है ठीक है वह चली अगला है, grammar of the नागपुरिया सदानी language के लेखा कौन है, तो इसका सही उतर जाएगा, रेवर, रेवरेंड फादर कौन राइड बुक आउट, ये पहला option, ठीक है, पहला option सही होगा, चली आगे बढ़ते हैं, नागपुरी का प्रथम ज्यात कवी किसे माना जाता है, तो इसका सही उतर होगा, रगुनाथ निरिपती, ठीक है, रगुनाथ निरिपती, चली आगे बढ़ते हैं, नागपुरी गद्य लेखन का प्रारंभ कब से माना जाता है, तो इसका सही उतर होगा, उनई सोईस्वी से, ठीक है, नागपुरी गद्य लेखन का प्रारंभ उनई सोईस्वी से माना जाता है, अगला है नौर्वेजियन धर्म प्रचारक P.O. बाल्डिंग ने किस भासा के लोक साहित्य के कई संग्रहों का संपादन किया तो इसका सहिवतरों जाएगा संथाली भासा का टेक है यानि जो संथाली भासा के लोक साहित्यों के कई संग्रह का संपादन किये थे कौन नौर्वेजियन धर्म प्रचारक P.O. बाल्डिंग टेक है चलिए आगे बढ़ते हैं नागपुरी भासा से संबंधित पुस्तक तथा उसके लेखा के संबंध में कौन सायुगम सुमेलित है तो यह आपको बताना है देखे कौन साईगम सुमेलित है तो यहाँ पे देखे पहला क्या करा है कि नागवनसावली लिखा है बेनी राम महत्ता ने ये बात शही है अगला है नागपुरी फाग सतक ललना रणजन इसको लिखा है घासी राम ने ये भी बात सही है अगला है knots of the गवारी direct of लोहर दग्गा इसको लिखा है छोटा नागपूर E.H बिटिली ने ये भी बात सही है ठीक है चली आगे बढ़ते हैं तो इसका option सही होगा उपर्योगत सभी ठीक है यानि कि जब उपर दिये के सभी कथन सत्य है तो नीचे का option उपर्योगत सभी option सही हो जाएगा ठीक है तो यहाँ पर D option सही टीक करना है आपको चली आगे बढ़ते हैं इन में से कौन सी रचना छोटा नागपूर के हिंदी सहित्यकार राधा क्रिश्नन की है तो इसका सही उतर हो जाएगा रुपांत फूट पाथ और बोगस यह सभी सही होगा तो उपर्योगत सभी option सही है ठीक है कोई confusion है तो comment जरू कीजेगा ठीक है चली आगे बढ़ते हैं पुस्तक तथा लेखा के सम्मंध में निम्नलेखित में से कौन सा युगम सुमेलित नहीं है पुस्तक और लेखा के सम्मंध में वह आपको यहां पर बताना है देखे कौन सा युगम सुमेलित नहीं है यानि कौन सा गलत है वह आपको बताना है पहला क्या कर रहे कि ग्रह का फेर अनंत सहा या खौरी ने लिखा है यह बात सही है अगला option है आत्म हंता डॉक्र सत्य नरायन सर्मा ने लिखा है ये भी बात सही है अगला है घेरे के बाहर द्वार का प्रसाद ने लिखा है ये भी बात सही है तो जब तीन सही है तो समझे चौथा गलत है ठीक है तो नल चरितर ये मामराज सर्मा ने नहीं लिखा है जब तीन सही हो तो समझिये चौथा सही होगा चलिए आगे बढ़ते हैं जहारखंड से छोटा नागपूर पाली का नामक साहिती एक मासिक का प्रकासन कब प्रारंब हुआ तो इसका सही उतर का 1924 से ठीक है 1924 से चलिए आगे बढ़ते हैं जहारखंड के पहले सप्ताहिक पत्र आरिया वर्त का प्रकासन रांची से कब प्रारंब हुआ तो इसका सही उतर हो जाएगा 1898 इस्वी से । ठीक है 1898 इस्वी में यानि सब्ताहिक पत्र आरियावर्थ का प्रकासन राची से सुरू हुआ था चली आगे बढ़ते हैं जहारखन में निम्नलेखित में से किसने बाल सिक्षा नामक पुस्तक लिखी तो इसका सहीवतर हो जाएगा ममता सर्मा ने स्वारी माम राज सर्मा ने ठीक है माम राज सर्मा यह सहीव उप्सन है चली आएगे बढ़ते हैं निम्नलेखित में से कौन जहारखन में आख्यान गीतों के लिए विसेश प्रसिद्ध है तो इसका सहीवतर हो जाएगा द्रिग पाल राम देव घरिया ठीक है द्रिग पाल सबसे पूराना समचार पत्र कौन सा है तो सबसे पूराना समचार पत्र है प्रभात खबर ठीक है प्रभात खबर प्रभात मेरा भिण्याम है तो खबर समझे ठीक है याद रिखेगा मेरे नाम से प्रभात खबर चली आगे बढ़ते हैं जहारखन में पंडित राम चीज सि बल्लब ने हिंदी में प्रतम बार किस ग्रंथ की रचना की जो पंडित रामचीत सिंह बल्लब थे उनने हिंदी में पहली बार इन तीनो ग्रंथों की रचना की थे ठेक है चलिए आएगे बढ़ते हैं राजपूती सान राजपूती सान उमा संकर तथा ललिता नामक उपन्यासो के लेखक कौन है तो इसका सही उत्र हो जाएगा पंडित राम चित सिंग पल्लव ठेक है ये दूसरा उप्शन चलिए आएगे बढ़ते हैं जारकंड के धानी राम बक्सी किस भासा के ससक्त कवी एवं गद्यकार थे तो इसका सही उत्र हो जाएगा हिंदी के ठेक है हिंदी भासा के ससक्त कवी और गद्यकार थे गद्यकार के मतलब होता है कहानी लिखने वाला चलिए आगे बढ़ते हैं देखे निम्नलेकित में से किस ने हलधर प्रेस से पलामू का इतिहास प्रकासित किया तो इसका सही उत्रों जाएगा हवलदारी राम गुप्त ने चलिए आएगे बढ़ते हैं राची में राज्य पुस्तकाले की अस्थापना कब हुई थी तो इसकी अस्थापना जो है आहुई थी उनेशो त्रेपन इस्वी में सही उत्रों का उनेशो त्रेपन चलिए आएगे बढ़ते हैं हजारी बाग में प्रमंडली या पुस्तकाले की अस्थापना कब हुई थी तो इसका सही उत्रों का 1922 इस्वी में चलिए आगे बढ़ते हैं धनबाद में राज्य पुस्तकाले की अस्थापना कब हुई थी तो इसका सही उत्रों का 1926 इस्वी में ठेक है पहला उप्सन चलिए आगे बढ़ते हैं दुमका में राज्य पुस्तकाले के अस्थापना कभ हुई थी तो इसका सही उत्र हो जाएगा 1952 में ठीक है 1952 सही होगा चलिए आगे बढ़ते हैं चाईबासा में राज्य पुस्तकाले के अस्थापना कभ हुई थी तो इसका सही उत्र हो जाएगा राज्य एक्सप्रेस ठीक है यहाँ पे देखे राज्य एक्सप्रेस प्रभात खबर दैनिक जागरन हिदुस्तान आज और राज्य मेलिन सभी का प्रकासन राज्य से होता है तो इसका सही उप्सन हो जाएगा उपर युक्त सभी कैसा ही उत्र होगा उपर युक्त सभी चलिए आगे बढ़ते हैं निमनल इकित में से किस समाचार पत्र का प्रकासन जमसेदपुर से नहीं होता है तो जमसेदपुर से किसका प्रकासन नहीं होता है देखे इसका सही उत्र हो जाएगा यहाँ पर दैनिक भासकर ठीक है दैनिक भासकर का प्रकासन जमसेदपुर से नहीं होता है बागी प्रभात खबर चमकताईना और आज इन सभी का प्रकासन जमसहित पुर से भी होता है चलिए आगे बढ़ते हैं दैनिक जन्मत का प्रकासन निम्नलीखित में से किस नगर से होता है तो इसका से उतर हो जाएगा धनबाद से ठेक है धनबाद से होता है चलिए आगे बढ़ते हैं दैनेक राष्ट्रिय नवीन मेल का प्रकासन कहां से होता है तो इसका सही उतर हो जाएगा डाल्टन गन से ठेक है मैंधिनी नगर से चलिए आगे बढ़ते हैं बिहार का सबसे पुराना नगरपाली का कौन है तो इसका सही उतर हो जाएगा लोहर दग्गा ठीक है बिहार का सबसे पुराना नगरपाली का लोहर दग्गा है चलिए आगा बढ़ते हैं निमनलीकित में से किस पत्रीका का प्रकासन जमसेत पूर से होता है तो इसका सही उतर जाएगा लौह कुंज साकार कल्पना राही नईरा के और यह देखे यह तीनों इन तीनों का प्रकासन जो है जमसेदपुर से होता है तो इसका सही उत्तर जाएगा उपर्युक्त सभी अगला है राची से दैनिक हिंदुस्तान का प्रकाशन कब प्रारंब हुआ तो इसका प्रकाशन जो है प्रारंब हुआ था दो हजार इस्वी में ठीक है दो हजार इस्वी सही उतरोगा चलिए आगे बढ़ते हैं राची से दैनिक प्रभात खबर का प्रकाशन कब प्रारंब हुआ तो राची से प्रभात खबर का प्रकाशन जो है कब प्रारंब हुआ तो इसका सही उतरोगा उन्हें सो चौरासी स्वी में ठीक है यह दैनिक जो है यहां पर लिखा हुआ है तो इसका मतलब यह खबर का नाम नहीं है ठीक है मतलब यह दैनिक का मतलब होता है प्रति दीन ठीक है प्रति दीन जो प्रभात खबर का प्रकासन होता है वो राची से कब प्रारंब हुआ तो 1984 में हुआ था ठीक है अगला है लोहर दग्गा नगर पालिकया के स्थापना कब हुई थी तो इसकी अस्थापना जो है एक जुलाई पहला कतन है कि आवाज का प्रकासन धनबाद में प्रारंब हुआ था यह बात गलत है अगला है जनमत धनबाद से हुआ था यह बात भी गलत है तो यहाँ पे जो सुमेलित था वो आपको बताना था ठीक है तो यहाँ पे बी आप्शन सुमेलित है ठीक है देश प्राण का पहला प्रकासन हजारी बाग से शुरू हुआ था चलिए यह समाचार पत्रिकाओं का नाम है अगला है जारकंड विधान सभा की त्रेमासिक पत्र है तीक है उडान है में कि चलिए आगे बढ़ते हैं जारकंड अंत्योदय पब्लिक चाली टेबल ट्रस्ट द्वारा प्रकासित पत्रिका कौन सी है इसका सही होगा यह तरंग भारती तरंग भारती चलिए आगे बढ़ते हैं शबताहिक वीडियो न्यूज द्रिश्टी का तो आगए बढ़ते हैं जारकन राज्य की सासनपणाली का आधार क्या है तो जहारकन राज्य की सासन प्रणाली का आधार है भारतिय सविधान टेक है सभी राज्यों में भारतिय सविधान ही सासन का आधार है जहारकन राज्य की कार्य पालिका का गठन किसके द्वारा होता है तो इसका सही उत्र होगा राजय पाल और राजय मंत्री परसद ये दोनों को द्वारा तो इसका सही अप्शन होगा परयूक तो दोनो चलिए आगे बढ़ते हैं जहारखन राजय के लिए राजय पाल की नियुकती कौन करता है तो राश्ठपती करते हैं, ठीक है? असत्य है कौन्सा असत्य है वो आपको बताना है देखें पहलाAmerica सी ने रहा है कि राजपाल राष्टपती के प्रासाद परियत पद्धारन करता है कि टो यहां पे यह बात सई है ठीक है अगला है राजपाल की न्योक्ति परधान मंती करता है ये बात गलत है अभी अभी मैंने बताया था आपको राजपाल की न्योक्ति राष्ट पति द्वारा किया जाता है अगला है राज़ेपाल राज कारेपालिका का वायधानिक परधान होता है ये बात सही है जितने भी राज़े में कारेपालिका है उन सभी का परधान जो है राज़ेपाल ही होता है अगला है राजपाल का करेकाल 5 वर्षों के लिए होता है यह भी बात सही है ठीक है तिहां पे जो गलत था वो आपको बताना था तो इसमें गलत है भी आप्शन तो भी आप्शन इसके प्रसन के हिसाब से सही उतर है चलिए आगे बढ़ते हैं भारतिय सविधान का कौन सा अन मुख्य मंत्री की नुकती राजय पाल करेगा इसमें लिखा हुआ है चलिए आगे बढ़ते हैं यदि जारकन में वैधानिक तंत्र विफल हो जाता है तो राष्टपती को इसकी रिपोर्ट कौन देता है तो राष्टपती को इसकी रिपोर्ट राजय पाल देगा कौन देगा राजय पाल देगा क्योंकि जो राजय पाल है वो राष्टपती के द्वारा भेजा गया जो एक मतलब क्या कहें कि पूरे राजय का एक परधान कारेपालिका का परधा व्यक्ति होता है ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं जहारखन राज्य का विधान मंडल है अब कैसा विधान मंडल है तो इसका सही उतर होगा एक सदनी है टिक है चलिए आगे बढ़ते हैं जहारखन राज्य की विधान सभा का कारेकाल कितने वर्सों का होता है तो पांच वर्सों का होता है याद रखेगा पांच वर्सों का चलिए आगे बढ़ते हैं जारकंड में विधान सभा सीटों की संख्या कितनी है तो यहां पर सही उतर होगा 82 टेक है 82 विधान सभा है चलिए आगर बढ़ते हैं जारकंड विधान सभा के लिए कितने सदस्य एंगलो इंडियन समुदाय से मौनोनित किये जाते हैं जाते है और बाकी 81 जो विधायक लोग होते हैं वो भौट के द्वारा चूने जाते हैं ठीक है वोटिंग के द्वारा चलिए आगर बढ़ते हैं जहारकन राज्य के विधान सभा अध्यक्ष तथा उपाध्यक्ष की निउक्ति किसके द्वारा की जाती है तो इसका सेवत तो जाएगा विधान सभा की द्वारा ठीक है विधान सबा की द्वारा किया जाता है चलिए जहारकन के प्रथम विधान सबाध्यक्ष कौन थे तो जहारकन के पहले विधान सबाध्यक्ष थे इंदर सिंग नामधारी ठीक है पहला उप्षन चिली आगे बढ़ते हैं जहारकन के प्रथम विधानसभा उपाद्यक्ष कौन थे तो n इसका सचे उतर जाएगा बागुन सुमभरई चलिए अगला है जहारकन के प्रथम मनोनित विधानसभा सदस्य कौन थे तो इसका से उतर होगा जोसेफ पंचेली गौल्ट स्टीने तीसरा ओप्शन जोसेफ पेचली गौल्ट स्टीने चलिए आगे बढ़ते हैं जारकन विधान सवा में प्रथम विपक्ष के नेता कौन थे तो इसका सहीवत रजाएगा इस्टीफन मरांडी जारकन की प्रथम महिला कैबिनेट मंत्री कौन थी तो प्रथम महिला कैबिनेट मंत्री थी जोबा माजी इंपोर्टन सवाल है यह सबी किसी भी एकजामो जारकन का उसमें पूछ देता है चलिए जारकन में लोकसबा की कितने सीटे हैं तो जारकन में लोकसबा की सीटे हैं 14 ठीक है 14 सीटे हैं चलिए आगा बढ़ते हैं जारकन बिधान सबा की कितने सीटे अनसूचित जन जाती के लिए आरक्षित हैं तो विधान सभा की कितनी सीटे अनुसुचि जाती के लिए सोरी जन जाती के लिए आरक्चित है तो इसका सेटरोका 28 28 सिटे अनुसूतित यानि कि ST वालों के लिए आरक्षित हैं अगला है जारकंड विधान सभा की कितनी सिटे अनुसूचित जाती यानि कि ST के लिए आरक्षित हैं तो इसका से उत्रोगा आठ जारकंड में राज्य सभा सदस्यों की संख्या कितनी है तो इसका से उत्रोगा छे जो राज्य सभा सदस्य है उनके संख्या छे है जारकंड के प्रथम राज्यपाल कौन थे तो जारकंड के प्रथम राज्यपाल थे प्रभात कुमार ठेक है से उत्रोगा प्रभात कुमार जारकन के प्रथा मुखमांत्री कौन थे तो प्रथा मुखमांत्री थे बाबुलाल मरांडी तेक है सयुतरोगा बाबुलाल मरांडी ये पहला अप्सन तेक है चलिए आगे बढ़ते हैं राची में अस्थापित जारकन का उच न्याले भारत का कौन सा न्याले है तो इसका सहीवत रोजाएगा यहां पर एकईसवा नियाले है ठीक है एकईसवा नियायाले भारत का एकईसवा नियाले है जारखंड में जो अस्थापित हाई कोट है ठीक है चलिए जारखंड उच नियायाले के मुख्य नियाधिस के नियुक्ति कौन करता है तो मुख्य नायधिस के नियुक्ति करता है राष्ट पती जितने भी हाई कोट हैं वो सब के मुख्य नायधिस के नियुक्ति राष्ट पती ही करते हैं राष्ट पती और सुप्रीम कोट के जो मुख्य नायधिस होते हैं वो सब मिल करके सर्वसम्मति से करते हैं चलिए अगला है जहारखन उच्छ न्यायाले के प्रथम मुख्य न्यायधिस कौन थे तो इसका से उतरोगा बिनोध गुमार गुपता ठीक है बिनोध गुमार गुपता चलिए अगर बढ़ते हैं जहारखन के प्रथम मुख्य सचीव कौन थे तो प्रथम मुख्य सचीव थ प्रफम अध्यक्ष कौन थे यानि कि JPSC के प्रफम अध्यक्ष कौन थे तो इसका सही उतर हो जाएगा फटीग स्वरी फटीग चंद्र है ब्रह्म यह सी ओप्षन चलिए आगर बढ़ते हैं जारकन में कितने परमंडल है तो जारकन में कितने परमंडल है तो इसका सही उतर हो जाएगा अभी के समाई में पांच परमंडल है ठीक है पांच याद रखेगा ऑप्षन में पांच नहीं है तो यहां पे पांच सही उतर होगा ठीक है चाहिए यह पालामु है उत्रीचोटा नाकपूर दख्षिन नाकपूर कुलहान है और एक और है याद नहीं आ रहा छा मैं पता है तो कमेंट में जरूब बताएगा ठीक है पांचवाब चार तो मैंने बता दिये पलामू छोटा नागपूर और उत्री छोटा नागपूर तीन हो गया एक कुलहान है ठीक है सबसे छोटा परमंडल कुलहान ही है याद रिखे गए भी और पांचवा याद नहीं आ रहा उसको अगर आपको पता है तो कमेंट में जरू बताएगा च ठीक है 24 इस याद रहेगा और जब जारकन बिहार से अलग हो रहा था उस समय अठारा जीले थे बाद में 6 नए जीले बनाए गए हैं यह भी पूछता है कि जारकन में कितने नए जीले बनाए गए हैं तो सजह उतर बताएगा 6 ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं जारकन में जिले के प्रमुख अधिकारी को क्या कहा जाता है तो जिले के प्रमुख अधिकारी को कहा जाता है उप आयुक्त डीसी तेक है सही उतरोगा डीसी चलिए आगर बढ़ते हैं जहारखन में कितने अनुमंडल है तो जहारखन में अनुमंडल की संख्या है 33 ठीक है 33 अनमंडल है लेकिन 33 अभी वर्तमान में 42 अनमंडल है ठीक है वर्तमान में 42 चलिए अगर ये डेटा देदे तो 42 सही होगा ठीक है चलिए आगर बढ़ते हैं जारकंड में अनमंडल पदाधिकारी को निम्नलेखित में से कौन सी सक्ति प्राप्त है तो इसका सेवतर होगा विधी प्रसासन राजश्व प्रसासन और विकास प्रसासन ये सभी सही होगा चलिए आगर बढ़ते हैं जारकंड में कितने प्रकंड है तो जारकंड में टोटल प्रखंड है 260 जारकंड में अभी टोटल 260 प्रखंड है याद रखेगा अभी वर्तमान डेटा यही है और मैंने आपको यहां पर पताया था यह अनुमंडल वाले में कि 42 हैं लेकिन यहां पर अभी करेंट डेटा में 45 है अभी करेंट डेटा में यानी वर्तमान में जारकंड में 45 अनुमंडल है याद रखेगा 45 चलिए आगे बढ़ते हैं ठीक है करेंट डेटा मुझे मालूम नहीं था इसलिए थोड़ा प्रॉब्लम था देखे यहां पर अगला सवाल है जारकंड में सरकिल अधिकारी सरकिल अधिकार तो यहां पर देखें कौन सदाइत वह प्राप्त नहीं है यह आपको बताना है देखें सही उत्रों के यहां पर भूकरए और विकरए ठीक है मतलब की जो भूमी का मतलब कोई खरीता है या बेजता है तो उस पर सियो साइन नहीं कर सकता है ठीक है उसके पेपर पर सियो नहीं कर सकता है ठीक है वो अनमंदल में होता है चलिए SDO में SDO के पास होता है यह सभी अधिकार अगला है जहारकंड पंचाइती राज विध्यक कब पारित हुआ तो यह विध्यक जो है वर्स 2001 में पारित हुआ था टेक है 2001 में चलिए आगे बढ़ते हैं जहारकंड में किस प्रकार की पंचाइती राज विवस्था को अपनाया गया है इसका सहीव तो रोजाएगा त्री अस्तरिया टेक है पंचाइती राज विवस्था यहां पे त्री अस्तरिया है चलिए जहारकंड में पंचाइती राज विवस्था के सबसे निचले अस्तर पर किसका गठन किया गया है तो सबसे निचले अस्तर पर यहां पे ग्राम पंचाइत का गठन किया गया है ग्राम पंचाइत के हेड रहते हैं मुखिया ठेक है ग्राम पंचाइत के प्रधान व् रहते हैं अगला है अगला है जारकंड में पंचाइती राज व्योस्थाक अंतर गत मध्यवर्ति अस्तर पर किसका गठन किया गया है तो सबसे निचले अस्तर पर तो यह ग्रामिन जो रहता है ठीक है ग्राम पंचायत रहता है तो मध्यम वर्ग में कौन सा रहता है तो मध्यम वर्ग में रहता है ग्राम समीती ठेक है जार्खन में पंचायती राजवेवस्था के सिखर अस्तर पर किसका अगठन किया गया है सबसे निचले अस्तर पर ग्राम पंचायत और उसके उपर पंचायत समीती और सबसे उपर जो है जिला ग्राम पंचाथ समीती रहता है ठीक है जिला ग्राम पंचाथ समीती हो गया तिनस्तर का चली आगा बढ़ते हैं हे निम्नलेकित में से वो कौन सा कथन असात्य है इनों में से कौन सा कथन असात्य है वो आपको बता ना है देखे यहां कि एक पहला कथन कहे रहा है कि इस residents का सबी अस्थानिय करन इज़ित्य त्रविद्यों का केंद्रबिंदू है ये वात सही है मतलब जितने भी ग्राम में कारिय होते हैं, उन सभी केंद्रविंदू ग्राम सभा है, अगला है ग्राम पंचायत का मुख्या, सरी मतलब प्रमुख मुख्या होता है, ये भी बात सही है, मैंने आपको बताया था, अगला है ग्राम पंचायत समिती के प्रमुख को प्रखंड वर्षों का होता है ये बात गलत है ठीक है जितने भी संस्थाएं हैं मतलब ग्राम पंचाथ समिती के उन सभी कारेकाल 5 वर्षों कर रहता है ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं चलिए अगला है जार्खन में प्रखंड अस्तर पर सरकार के प्रधिनिती के रूप में कौन होता है तो प्रखंड अस्तर पर बीडियो होता है ठीक है यहां पर सयुतरोगा प्रखंड विकास अधिकारी बीडियो ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं जार्खन में ग्राम कचहरी किसके अधिन होती है तो जार्खन में ग्राम कचहरी ग्राम पंचायत के अधिन रहती है ठीक है और इसके हेड रहते हैं मुखिया चलिए आगे बढ़ते हैं ग्राम पंचायत में कौन ग्राम वासियो तथा सरकार के बीच कड़ी का काम करता है तो कड़ी का काम करता है यहां पे ग्राम सेवक टेक है सही उतरोगा ग्राम सेवक चलिए आगे बढ़ते हैं भारतिय सविधान के किस अनुछेद में राज्य वित्त आयो के गठन का प्रावधान है तो इसका सेवतरोगा 243C में ठीक है 243C में चलिए निम्नलेकित में से कौन सी जारकंड में नगरिय अस्थानिय प्रसासन की इकाई नहीं है तो इसका सेवतरोगा नगर विकास समीती तेक है नगर विकास समीती ये नगरिय अस्थानिय प्रसासन की इकाई नहीं है बाकी नगर निगम नगर पाल क्या ये सभी जो है नगर के ही भाग है चलो रची छत्रीय विकास प्राधीकरण यानि की RRDA के स्विभाग के अंतरगत है तो RRDA जो है ये नगर विकास विभाग के अंतरगत आता है नगर विकास विभाग क्योंकि ये नगर है चलिए जीला तथा उसके मुख्याले के सममन्ध में निमलेकित में से कौन सा योगम सुमेलित नहीं है तो यहाँ पे सवाल थोड़ा गलत है यहाँ पे आप नहीं को हटा दिजिए ठीक है नहीं को आप यहां पे हटा दीजिए चलिए तो यहां पे सवाल बन जाएगा कि जीला तथा उसके मुख्याले के सम्मंद में निम्नरेकित में से कौन सा युगम सुमेलित है तो यहां पे यह सभी सभी होंगे ठीक है पाच्छमे सिंग्भूम का जो है रायधानी सेतिपूर में है यह बीबात सही है ठीक है यह सब सही है अगला है पलामु का डाल्टनAST में है यह भी सही है यहां पर उपर्योक्त सभी आप ही है चलिए आगे बढ़ते हैं जारकंड में अनुसूचित जाती के लिए आरक्षित एक मात्र लोकसभा सीट कौन सी है तो एक मात्र जो लोकसभा प्लामू का जलिए अगला है जारकंड में अनुसूचित के लिए आरक्षित लोकसभा सीटो की संख्या कितनी है तो इसका सही उतर जाएगा 3 लोकसभा में तीन सीटे आरक्षित हैं और सुचे जनजाती के लिए अगला है वर्स 2009 के अंत में हुए जारकंड विधान सभाद चुनाओ के बाद निम्नलेकित में से कौन सा गठवंधन सरकार के मुख्यमंत्री बनाए गए तो उसका से उतर होगा सीबू सोरेन सीबू सरेन जो है गठवंधन के सरकार बनाए थे और यही मुख्यमंत्री बने थे चलिए आज कांतिम सबाल है निम्नलेकित में से कौन कोल विद्रो के नितित्व करता थे तो कोल विद्रो के नितित्व करता थे बुधु भगत तो उमीद है आपको यहां तक सब कुछ अच्छे से समझ में आ गया होगा कोई कन्फिजान है कोई सवाल है तो कमेंट जरू किजेगा और पिछला वीडियो अगर आप आठ ठीक है पिछले आठ वीडियो जो अगर आप नहीं देखा है तो उसको भी जरू देख लिजेगा मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक जरू किजेगा चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब जर नवाद जय हिंद